Hello Friends, Healthy Recipes में आपका स्वाधत है। आज हम लॉलीपोप बनाने जा रहे हैं। लॉलीपोप हम ये sponge cake से बनाएगे। हम चोकलेट sponge यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो प्लीन वाल स्पोंज भी यूज़ कर सकते हैं। चोकलेट भी कर सकते हैं। हमने ये साथ में milk compound ले लिए हैं आप चाहें तो dark compound, white compound या mix करके कोई भी ले ले और साथ में हमने ये condensed milk ले लिया है आप इसकी जगा पे plain दूद भी ले सकते हैं तो सबसे पहले हम ये इसको हम crush करेंगे ये हमने सारे sponge को crush कर लिया है ये देखिए अब हम इसमें ये थोड़ा सा condense मिलें बस ये हम थोड़ा सा ही डालेंगे ज्यादनी सिर्फ binding देनी है हमने इससे ये देखिए अब इससे हम एक बॉल बना के देखिएंगे ये बन रहा है तो हमें और कंडेंस मिल्क नहीं चाहिए आप इसकी जगह पे दूध एक चम्मच डाल सकते हैं अब हम ये ऐसे छोटे छोटे बॉल्स बनाके रेडी कर लिए हैं अब इसको हम फ्रिज में 10 मिनट के लिए रख देंगे सेट होने के लिए और तब तक हम ये मिल्क कंपाउंड को माइक्रोवेव में गरम कर लेते हैं 10 मिनट हो गए हैं ये देखी हमारी चोकलेट भी मेल्ट हो गई है ये हमने माइक्रोवेव में 30 सेकेंड ही मेल्ट किया बाकी फिर हमने इसको गुमाया अब हम एक बॉल लेंगे ये हमने वूडन स्टिक्स लिए हुई हैं इसको हम चोकलेट में टिप करेंगे और इसके अब ये सारे रेडी गर के रख लिए ये हमने सब को स्टिक्स लगा दी हैं अब इसको हम 15-20 मिनट देंगे सेट होने के लिए फ्रिज में 20 मिनट हो गए हैं हमारे लॉलिपॉप सेट हो गए हैं और हमने अपने चोकलेट को फिर से 10 सेकिंड के लिए माइक्रोवेव कर लिया था यह यह बली कंसिस्टेंसी चाहिए इसकी अब हम एक लॉलिपॉप लेंगे अब इसके ऊपर हां और इसको हम ऐसे ड्राइव होने के लिए क्योंकि टच नहीं होना चाहिए कहीं पर भी हम इसको ऐसे भी ले सकते हैं इस सारी बाकी की नीचे चली चाहिए और इसको थोड़ा सा घुमाते रहेंगे और यह जब ड्राइव हो जाएगा तब यह स्प्रिंक्लर्स नहीं चिपकेंगे अब हम ऐसे ही पाकी के भी हम यह लॉली पॉप ऐसे रखके इसके ओपर चॉकलेट ऐसे भी डाल सकते हैं यह देखिए यह सब तरफ आ जाएगी अब इसको ऐसे गुमाते हुए ही और स्प्रिंक्लर्स आपकी इच्छे हम इस पर छोड़ देते हैं अब इस पर हम यह मल्टी कलरड वाले लगा देते हैं यहां से जो ड्राइ हो रहे हैं अब इसको हम साथ के साथ उठाते भी जाएंगे तब ही हम और को रख सकते हैं अब हमने यह हमारी चॉकलेट है इसके अंदर हम यह थोड़ी सी वाइट कंपाउंड आड़ेंगे यह हमारी डबल कलर आ जाएगी अब इसको पकड़ के यह देखें ऐसे आएगा अब इसको भी हम यही पर हम थोड़ी सी और वाइट कंपाउंड ड़ेंगे यह देखिए अब इसको थोड़ा से ऐसे टैप करेंगी तो एक्स्ट्रा सारी बहारा जाएगी और फिर हम यहाँ पेस को ड्राइ होने के लिए रखतेंगे अब हम सारी ऐसे ही रेडी करतेंगे यह हमारे सारे लॉलीपॉप रेडी है अब इसको हम सेट करने के लिए दस मिनट के लिए फ्रिज में छोड़ेंगे अब हमने इनको फ्रिज से निकाल लिया है और यह देखिए पूरी तरह सेट हो गया है यह लॉलीपॉप बहुत हिल्दी होते हैं और इसमें तो हमने वैसे भी केक ही डाला है तो बहुत अच्छे हैं और बच्चे बहुत खुश होके खाते हैं और अब आप भी यह लॉलीपॉप बनाएए खाये और इंजोई करिए और यदि आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेर, कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करिए